ध्वनिर्वर्णापदं वाक्यमित्यास्पदचतुष्टयम्। यस्याः सूक्ष्मादिभेदे वाग्देवीं तामुपास्महे।
Madhya Pradesh Bhoj मुक्त विश्वविद्यालय का इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC प्रस्तुत करता है विधि विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम संवैधानिक न्याय निर्णयन। ये कार्यक्रम LLM अंतिम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए प्रथम प्रश्न पत्र जुडिशियल प्रोसेस की दूसरी इकाई पर आधारित है। कार्यक्रम के विषय विशेषज्ञ हैं Dr. Mona Purohit. इस कार्यक्रम का ध्वनियांकन, संपादन और प्रस्तुतिकरण किया है अमर बहादुर यादव ने। तो साथियों, आइए सुनते हैं ध्वनि कार्यक्रम संवैधानिक न्याय निर्णयन।
Madhya Pradesh Bhoj मुक्त विश्वविद्यालय के LLM के विद्यार्थियों का हम स्वागत करते हैं। अपनी पिछली श्रृंखलाओं में हमने न्यायिक प्रक्रिया के संबंध में चर्चा की थी, जिस संबंध में हम न्यायिक प्रक्रिया की प्रकृति, न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायिक सक्रियता जैसे विषयों पर उल्लेख कर चुके हैं। आज हमारा विषय है न्यायिक प्रक्रिया एवं संवैधानिक न्याय निर्णयन। संवैधानिक न्याय निर्णयन को समझने के लिए आवश्यक है कि हम संवैधानिकता तथा संविधान की अवधारणा को समझें एवं संविधान के उपबंधों के निर्वचन या इंटरप्रिटेशन में न्यायपालिका द्वारा अपनाए जाने वाली प्रक्रिया को भी जानें। संवैधानिकता क्या है? प्राचीन काल में ही प्राकृतिक एवं दैवीय विधियों का उल्लेख होता है। उसके पश्चात राजतंत्र द्वारा अर्थात राजाओं द्वारा निर्मित विधि में परिवर्तन किया गया। इसके उपरांत प्रजातांत्रिक राज्यों के अभ्युदय के साथ ही विधि के शासन की स्थापना की गई। इसमें प्रजा संप्रभु हुई और उसके द्वारा राजा सहित सभी लोग एक उच्चतर विधि के अधीन लाए गए। इसी अनुक्रम में संविधान का अभ्युदय होता है। संविधान के रूप में एक मूलभूत सर्वश्रेष्ठ विधि का निर्माण जन सामान्य द्वारा किया गया। वर्तमान समय में लगभग हर देश में प्रजातांत्रिक व्यवस्था है, जहां लिखित अथवा अलिखित संविधान है, जिसकी राष्ट्र की सर्वोच्च विधि के सत्ता का बल प्राप्त है। अब हम देखते हैं संविधान का उद्देश्य क्या है। संविधान का उद्देश्य राजनीतिक शक्तियों या राज्यों के अंगों के गठन एवं शक्तियों के विभाजन को सुनिश्चित करना है। चूँकि संविधान की प्रकृति सामान्य कानूनों से भिन्न होती है, अतः न्यायपालिका को इसके प्रावधानों के न्याय निर्णय में पृथक निर्वचनों के नियमों का पालन करना होता है। संविधान का राज्यों के अंगों के दायित्वों, उनकी शक्तियों के अलावा एक और महत्वपूर्ण कार्य है और वह है जनता के मूलभूत अधिकारों का निर्धारण। संवैधानिक न्याय निर्णय की प्रकृति सामान्य विधि के न्याय निर्णयन से भिन्न होती है। इसका मुख्य कारण संवैधानिक विधि की प्रकृति का सामान्य विधि एवं अधिनियमों से भिन्न होना है। सामान्य विधि एवं अधिनियमों में क्या अंतर है जिसके कारण संवैधानिक न्याय निर्णयन को सामान्य न्याय निर्णयन से अलग रखा जाता है? प्रथम अंतर है, सामान्य विधि का स्रोत विधायिका होती है, जबकि संविधान का अप्रत्यक्ष या रिमोट स्रोत जनता होती है और उसका प्रत्यक्ष स्रोत संविधान सभा है, जो कि विधायिका की शक्तियों का भी निर्धारण करती है। संवैधानिक विधि सामान्य विधि से उच्चतर स्थिति में भी है। जब भी दोनों विधियों में विरोधाभास होता है तो फिर संवैधानिक विधि को मान्यता प्रदान की जाती है एवं संविधान की सामान्य विधि को शक्ति बाह्य अर्थात अल्ट्रा वायरस के सिद्धांत के अनुसार असंवैधानिक घोषित किया जा सकता है। राज्यों के बीच विधायी, प्रशासनिक एवं वित्तीय शक्तियों के अथवा क्षेत्राधिकार संबंधी प्रावधान संविधान का प्रमुख भाग होते हैं, जो सामान्य विधि का क्षेत्राधिकार नहीं होते। इसके अलावा व्यक्तियों अथवा नागरिकों के मौलिक अधिकार भी संवैधानिक प्रावधानों का विशिष्ट बनाते हैं तथा संवैधानिक न्याय निर्णय में प्राधिकारियों को ज्यादा शक्तिशाली एवं न्याय निर्णय में अन्य सिद्धांतों की आवश्यकता को भी बढ़ावा देते हैं। अब हम देखते हैं कि संवैधानिक न्याय निर्णय करने में कौन से न्यायालय सक्षम होते हैं।
वास्तव में संवैधानिक प्रावधानों के न्याय निर्णयन की शक्ति हमारे उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों को प्राप्त है और इसलिए इन्हें हम संवैधानिक न्यायालय के नाम से भी जानते हैं। इनके न्यायाधीशों को जस्टिस की संज्ञा दी जाती है। बहुत से ऐसी शक्तियाँ हैं जो केवल हमारे उच्चतम एवं उच्च न्यायालय में ही सन्निहित हैं। यह शक्तियाँ हमारे निम्नतर या जो जिला न्यायालय हैं, उनको प्राप्त नहीं होती हैं। उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों के संवैधानिक न्याय निर्णयन विशेष शक्ति प्राप्त होते हैं। इनके पास अपीली अधिकारिता के साथ साथ लेख अर्थात रिट की विशेष शक्ति होती है, जिसका ये प्रयोग करते हैं और इस तरह से न्यायालय नीति निर्धारण में भी अपनी अहम भूमिका अदा करते हैं। इस संबंध में हमें संविधान के अनुच्छेद 141 को देखना होगा, जिसके अनुसार हमारा उच्चतम न्यायालय जो भी निर्णय देता है, वह भारत राज्य क्षेत्र के सभी अधीनस्थ न्यायालयों पर बाध्यकारी प्रभाव रखते हैं। अपनी न्यायिक पुनरावलोकन अथवा जुडिशियल रिव्यू की शक्ति का प्रयोग करते हुए हमारे उच्चतम एवं उच्च न्यायालय संवैधानिक न्याय निर्णय ही करते हैं। अब हम देखते हैं कि सामान्य न्याय प्रक्रिया एवं संवैधानिक न्याय निर्णय में क्या संबंध है। हम देखेंगे कि न्यायिक प्रक्रिया एक वृहद अवधारणा है, जिसमें अधीनस्थ न्यायालय, उच्च न्यायालय एवं उच्चतम न्यायालयों की संपूर्ण प्रक्रिया सम्मिलित होती है तथा संविधान के अतिरिक्त अन्य या सामान्य विधियों के निर्वचन, परिनियमों, नीतियों से संबंधित वाद प्रक्रियाओं भी इस सामान्य विधि के निर्वचन या न्यायिक प्रक्रिया का भाग होते हैं। जब हम संवैधानिक न्याय निर्णयन की बात करते हैं, तब हम संवैधानिक प्रावधानों के न्याय निर्णयन तक ही सीमित होते हैं। भारतीय प्रावधानों में जब हम देखते हैं कि संविधान में बहुत से ऐसे प्रावधान हैं जिनको हम निर्वचन में या आकर्षण के केंद्र रहे हैं। उदाहरण स्वरूप हम देखेंगे हमारे संविधान की प्रस्तावना, मूल अधिकार, गवर्नर को प्राप्त शक्तियाँ, गवर्नर की नियुक्ति, न्यायाधीशों की नियुक्ति एवं ट्रांसफ़र, संशोधन की शक्ति, इमरजेंसी या आपातकाल संबंधी प्रावधान। इन सभी प्रावधानों के निर्णयन में जो भी सिद्धांत अपनाए गए हैं, वह संवैधानिक न्याय निर्णयन का बहुत अच्छा उदाहरण है।
भारतीय संविधान में मुख्य रूप से कुछ ऐसे संबंध हैं जिनके ऊपर न्याय निर्णय किया जाता है। ये मुख्य संबंध इस रूप से हैं। पहला संबंध हम संघ एवं राज्यों के बीच देखते हैं। दूसरा संबंध राज्यों और अन्य राज्यों के बीच। तीसरा संबंध राज्य और उनके नागरिकों अथवा अन्य भारतीय व्यक्तियों के बीच। चौथा व्यक्तियों के बीच, मतलब दोनों पार्टीज व्यक्ति एवं व्यक्ति के बीच संबंध। पांचवा है राज्यों के अंगों की शक्तियां, जिसके अंतर्गत कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधानसभा, उनका विभाजन और उनका गठन सम्मिलित होता है। इतना देखने के पश्चात कि किस तरीके के संविधानों पे संवैधानिक न्याय निर्णय अप्लाई होता है या लागू होता है, अब हम देखते हैं वो कौन से नियम हैं जो संवैधानिक न्याय निर्णय में लागू होते हैं। संवैधानिक न्याय निर्णय और पालन किए जाने वाले निर्वचन के नियम। न्यायालय द्वारा वादों में सुनवाई एवं प्रक्रिया पालन हेतु कुछ सामान्य विधियों के नियमों का पालन किया जाता है। उदाहरण स्वरूप सीआरपीसी अर्थात सिविल प्रक्रिया संहिता, एविडेंस Law अर्थात साक्ष्य विधि, सीपीसी अर्थात सिविल प्रक्रिया संहिता। परंतु उनके निर्णय तक पहुंचने में न्यायालयों के पास कोई भी स्पष्ट प्रावधान नहीं होता। इसके लिए कोई भी औपचारिक नियमावली भी नहीं है। समय-समय पर न्यायालयों द्वारा स्वयं ही निर्वचन के कुछ सिद्धांत या नियम बनाए गए हैं और यह नियम अब लगभग सुस्थापित नियम हो चुके हैं। जैसा कि हम देख चुके हैं कि संवैधानिक प्रावधानों में न्याय निर्णयन की शक्ति हमारे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को ही प्राप्त है और उनके निर्णय अधीनस्थ न्यायालयों के लिए एक दिशा निर्देश होते हैं। संविधान, जिसे उच्चतम विधि का दर्जा प्राप्त है, के निर्वचन के लिए न्यायालयों ने सामान्य विधियों के प्रावधानों से अलग नियमों का पालन करने पर जोर दिया है। संविधान की प्रकृति एक बेनिफिशियल कानून अर्थात लाभकारी कानून की है। संविधान एक लोक विधि है। निर्वचन के संबंध में हमें अमेरिका के उच्चतम न्यायालयों के निर्णय को भी देखना होता है। न्याय निर्णयों के समय न्यायालय कुछ मूलभूत सिद्धांतों या नियमों का पालन करते हैं।
भारतीय न्यायालयों ने भी उच्चतम न्यायालय, जो कि यूएस के न्यायालय हैं, उनके द्वारा दिए गए निर्णयों को गाइडिंग सोर्स के रूप में समय-समय पर लिया है। एक प्रश्न जो हमेशा से ही संवैधानिक न्याय निर्णय के लिए उठता रहा है, वो था कि संविधान के प्रावधानों का निर्वचन करते हुए संविधान निर्माण एवं ग्रहण करते समय जो परिस्थितियां थीं, उन्हें अधिक महत्व दिया जाना चाहिए या पश्चातवर्ती सामाजिक, आर्थिक या राजनीतिक परिवर्तनों के कारण वर्तमान में जो परिस्थितियां हैं, न्यायालय उन पर ज्यादा ध्यान दे। इन दोनों सिद्धांतों को दो अलग-अलग नामों से जाना जाता है। पहला सिद्धांत कहलाता है ऐतिहासिक निर्वचन का सिद्धांत। ऐतिहासिक निर्वचन का सिद्धांत अर्थात वह सिद्धांत जिसमें न्यायालय यह विश्वास रखते हैं कि जिस समय संविधान का निर्माण हुआ था, उस समय जो भी परिस्थितियां थी, उन्हीं प्रावधानों को ज्यादा महत्व दिया जाए। दूसरा सिद्धांत है सामाजिक निर्वचन का सामयिक सिद्धांत अर्थात कंटेम्प्ररी Law. इस सिद्धांत में यह माना गया कि जिस समय संविधान बना था उस समय की परिस्थितियां अलग थीं और वर्तमान में जिस समय कोई भी निर्णय के लिए कोई केस न्यायालय के सम्मुख आया है, उस समय की परिस्थितियों में बहुत अमूलचूल परिवर्तन हो चुका है और इस परिवर्तन को ही ग्रहण किया जाना चाहिए। इस संबंध में हम दो बात देखते हैं। प्रथम वाद है डिरेट स्कॉट वर्सेस सैनफोर्ड, जो कि अठारह का वाद है। इसमें यूएस सुप्रीम कोर्ट ने यूएस संविधान को इंटरप्रेट करते हुए या निर्वचन करते हुए भारतीय संविधान के अतिरिक्त फर्स्ट ऐतिहासिक निर्वचन के सिद्धांत को अपनाया। यह निर्णित किया गया कि जिस समय यूएस का संविधान बनाया गया था, उस समय नीग्रोस की स्थिति को निम्नतर स्तर माना जाता था। उनकी स्थिति को यूएस जो संविधान के लोग थे, यूएस के जो नागरिक थे, उनसे निम्नतर माना गया था, लोअर माना गया था और इसलिए नीग्रोस को सिटीजन का दर्जा प्राप्त नहीं था। और इस आधार पर निर्णय दिया गया कि चूंकि नीग्रोस जिस समय यूएस का संविधान बना उस समय वहां के नागरिक नहीं थे, इसलिए वो यूएस के फेडरल कोर्ट में कोई भी केस फाइल नहीं कर सकते।
न्यायाधीश टेंसी ने संविधान न्याय निर्णय को निर्वचित करते हुए लिखा कि प्रेजेंट पब्लिक ओपिनियन या फीलिंग न्यायालय को उससे अधिक निर्वचन या लिबरल अर्थान्वयन के लिए नहीं प्रेरित कर सकता। अर्थात जो परिस्थितियाँ संविधान ग्रहण करते समय थीं, उनको ही ज़्यादा प्रभावशील बनाया जाना चाहिए। परंतु इसके विपरीत एमसी कॉलेज वर्सेस मेटलैंड 1819 के बाद में दूसरे निर्वचन के सिद्धांत, अर्थात सामयिक निर्वचन के सिद्धांत को महत्व दिया गया और इस तरह चीफ जस्टिस मार्शल ने कंटेम्प्ररी अर्थात सामयिक निर्वचन को महत्व दिया और कहा कि संविधान आने वाली कई नस्लों के लिए बनाया जाता है। इसे मानव संबंधी समस्याओं के अनुरूप अडॉप्ट करना पड़ेगा, ढालना पड़ेगा। अर्थात जिस समय संविधान का निर्माण हुआ था, उस समय से यदि वर्तमान परिस्थितियों में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन आ चुके हैं तो इन उत्पन्न चैलेंजेस को मीट करने के लिए हमें संविधान को निर्वचित करना है। अतः संवैधानिक विवादों के निर्वचन के लिए बहुत से नियम बनाए गए, जिसमें यह पाया गया कि संविधान न्याय निर्णय के समय न्यायालय कुछ मूलभूत सिद्धांतों या नियमों का पालन करता है। भारतीय न्यायालयों पर यूएस न्यायालयों का बहुत अधिक प्रभाव पड़ा है। कुछ सामान्य निर्वचन के नियम जो संवैधानिक न्याय निर्णयों में अपनाए जाते गए हैं, वो हैं। इसमें से कुछ इस प्रकार है। पहला है संवैधानिक सामाजिक कानून या लाभकारी कानून का दर्जा, अर्थात हमारा संविधान एक लाभकारी कानून है। दूसरा, संविधान के प्रावधानों का कठोर या नैरो सेंस में इंटरप्रिटेशन नहीं किया जाएगा। इसका इंटरप्रिटेशन या निर्वचन हमेशा उदारवादी या लिबरल दृष्टिकोण के साथ किया जाएगा। संवैधानिक न्याय निर्णय करते समय समकालीन वर्तमान परिस्थितियों एवं समस्याओं का अवलोकन किया जाना चाहिए। भूतपूर्व परिस्थितियों पर कम ध्यान दिया जाना चाहिए। केवल शाब्दिक अर्थान्वयन अथवा रिश्ते के नियमों का पालन नहीं किया जाना चाहिए, अपितु स्वर्णिम या गोल्डन रूल का पालन किया जाना चाहिए। इसके अतिरिक्त यह भी निर्णित किया गया कि निर्णयन में निर्णय के संभावित परिणामों को भी ध्यान रखते हुए निर्णय दिया जाना चाहिए, अर्थात भविष्य में उस निर्णय के क्या परिणाम होने वाले हैं, इनका भी ध्यान संवैधानिक न्याय निर्णयों में रखा जाता है। अब हम देखते हैं कि वो कौन से क्षेत्र हैं जहां पे संवैधानिक न्याय निर्णय प्रचलित है।
मूलभूत अधिकारों एवं संवैधानिक न्याय निर्णयों में बहुत परस्पर गहरा संबंध है। भारत का संविधान जन सामान्य के अधिकारों के लिए सजग दिखाई देता है। यद्यपि यह अधिकार स्वतः प्रवर्तनीय नहीं है और इनके समुचित प्रवर्तन के लिए एक स्वतंत्र एवं निष्पक्ष न्यायपालिका का गठन किया गया है। समय समय पर न्यायपालिका द्वारा मूलभूत अधिकारों के संरक्षण एवं संवर्धन के लिए प्रयास किए जाते रहे हैं, परंतु बहुत अधिक कठोर अर्थान्वयन के स्थान पर लचीले एवं स्वर्णिम नियम को अपनाया गया। इसका मुख्य उद्देश्य संविधान के प्रावधानों को परिवर्तित परिस्थितियों, उद्देश्यों के अनुरूप निर्वचित करना है, जिससे संविधान में लचीलापन बना रहे और वह नवीन समस्याओं और चुनौतियों को आसानी से दूर कर सके। प्रमुख रूप से उच्चतम न्यायालयों ने मूलभूत अधिकारों से संबंधित न्याय निर्णयों में हितप्रद एवं लाभकारी तरीके से निर्वचन किया है। अनुच्छेद 21 जो कि जीवन एवं दैहिक स्वतंत्रता का मूलभूत अधिकार है, प्रदत्त करता है। इसके निर्वचन में संवैधानिक न्याय निर्णय में स्पष्ट रूप से परिवर्तित स्वरूप को देखा जा सकता है, जिसमें 1978 में मेनका गांधी के वाद में उच्चतम न्यायालय द्वारा दिया गया निर्णय बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अंतर्गत यह निर्णित किया गया कि अनुच्छेद 21 में बताई गई प्रक्रिया को राइट, जस्ट और फेयर होना चाहिए, न कि पक्षपातपूर्ण एवं दमनकारी। इस प्रकार संविधान में प्राकृतिक न्याय के नियमों को सम्मिलित कर दिया गया। इसी प्रकार से एक महत्वपूर्ण वाद है हुसैन आरा खातून, जो कि 1979 का वाद है और इसे स्पीडी ट्रायल के नाम से भी जाना जाता है। इस वाद में अनुच्छेद 21 में प्रदत्त जीवन एवं दैहिक स्वतंत्रता के भाग में स्पीडी ट्रायल को अभिन्न अंग के रूप में स्वीकार किया गया। यहाँ यह उल्लेखनीय है कि संविधान के अनुच्छेद 21 में प्रत्यक्ष या स्पष्ट रूप से फेयरनेस और जस्टिस के प्रिंसिपल को जोड़ा गया। इसके अलावा यह चीज भी उल्लेखनीय है कि यह शब्द speedy trial, fairness, justice, natural justice, यह नियम स्पष्ट रूप से अनुच्छेद 21 में उल्लेखित नहीं है। ये संवैधानिक न्याय निर्णय द्वारा ही सुस्थापित किए गए हैं।
संवैधानिक न्याय निर्णय के माध्यम से उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत या व्याख्या जो कि संविधान के प्रावधानों को ज़्यादा प्रभावशील एवं अनुरूपता प्रदान करती है। ऐसे अनेक वाद जैसे Francis Collaery versus Union of India या Francis Collaery versus Union Territory of New Delhi 1981, जिसमें राइट टू लाइफ को राइट टू लाइवलीहुड के साथ जोड़ के देखा गया और यह स्पष्ट किया गया कि राइट टू लाइफ में right to live with human dignity शामिल है। इसी तरह सुनील बत्रा का वाद जो कि 1978 में आया, इसमें भी उच्चतम न्यायालय ने बताया कि इन ह्यूमन ट्रीटमेंट, क्रुएलिटी या डिसएग्रीएंट पनिशमेंट जो है वो अनुच्छेद 21 का वॉलेशन माना जाएगा। इस संबंध में बहुत ही महत्वपूर्ण वाद है R M D Chamarbagwala versus Union of India, जो कि 1957 का वाद है और जिसमें आर्टिकल 19 के अंतर्गत ट्रेड और बिजनेस के फ्रीडम में यह स्पष्ट किया गया कि प्राइस कंपटीशन शब्द को निर्वचित किया और न्यायालय ने एक बहुत ही उदारवादी दृष्टिकोण अपनाया। सामान्यतः संवैधानिक न्याय निर्णय में न्यायालय इस सिद्धांत का पालन करते हैं कि किसी भी कानून को इस तरह से निर्वचित किया जाए कि उसकी संवैधानिकता को बनाए रखा जाए, अर्थात उसकी असंवैधानिकता को जितना कम किया जा सकता है उस ओर ध्यान जाए। यह सामान्य सिद्धांत अब भी अपनाया जाता है कि मौलिक अधिकारों पर सुस्थापित रेस्ट्रिक्शन से अन्यथा रेस्ट्रिक्शन ना लगाया जाए। अनुच्छेद 19(2 में जो सामान्य हित के लिए कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं, न्यायालय द्वारा समय-समय पर निर्णीत किया गया कि अनुच्छेद में स्पष्ट रूप से लगाए गए रेस्ट्रिक्शन के अतिरिक्त अन्य रेस्ट्रिक्शन उसमें समाहित ना माने जाए। आपातकाल की घोषणा और उससे होने वाले प्रभावों पर भी न्यायालय ने कई महत्वपूर्ण निर्णय दिए हैं। आपातकाल की घोषणा से जब भी मूलभूत अधिकारों पर विपरीत प्रभाव पड़ा, तब तब न्यायालय ने नागरिकों के अधिकारों के संरक्षण के संबंध में ही निर्णय दिया और न्यायालयों ने उनके अधिकारों को या उनके हितों को संरक्षण प्रदान किया। इसमें मिनर्वा मिल के वाद का उल्लेख करना आवश्यक है। आपातकाल में जब भी कार्यपालिका और व्यवस्थापिका और आम लोगों के प्रति अपने कर्तव्यों के पालन में निष्क्रियता दिखाई, तब तब न्यायपालिका ने जन सामान्य के अधिकारों की रक्षा के लिए कई आदेश दिए। उदाहरण के स्वरूप न्यायालय ने लोकस स्टैंडाई को उदार बना दिया। इस प्रकार से पीआईएल जैसा नया कॉन्सेप्ट लाना भी संवैधानिक निर्वचन का एक अच्छा उदाहरण है।
मौलिक अधिकारों की विस्तृत व्याख्या भी इस संबंध में People's Union for Democratic Right के वाद में और बंधुआ मुक्ति मोर्चा के वाद में की गई, जहां पे यह स्पष्ट है कि कभी भी संवैधानिक न्याय निर्णयों में न्यायपालिका का उद्देश्य हमेशा लिबरल इंटरप्रिटेशन करना है। जब कभी भी सरकार के अंग जैसे विधायिका या कार्यपालिका शक्ति बाह्य कार्य करते हैं, तब संवैधानिक न्याय निर्णय के द्वारा ही न्यायपालिका के सरकार के अंगों पर प्रतिबंध लगाए हैं और एक सीमा रेखा निश्चित की है। उदाहरण स्वरूप केशवानंद भारती के बाद में न्यायपालिका द्वारा मूलभूत ढांचे का सिद्धांत, जो विधायिका को संवैधानिक परिधि में बांधने का एक उत्तम प्रयास है। इस तरह हम कह सकते हैं कि न्याय प्रक्रिया का सर्वोच्च या सर्वाधिक महत्वपूर्ण भाग संवैधानिक न्याय निर्णयन है, क्योंकि सामान्य विधियों के निर्वचन में अपनाए वाले नियमों का उतना प्रभाव सरकार के अंगों पर नहीं पड़ता या व्यक्तियों के मूलभूत अधिकारों पर नहीं पड़ता जितना प्रभाव संविधान के प्रावधानों के निर्वचन का पड़ता है, क्योंकि संविधान ही हमारी पूरे भारतवर्ष के किसी भी विधि की आत्मा है। समय समय पर प्रतिपादित सिद्धांत, मूलभूत अधिकार, मूलभूत कर्तव्य, नीति निर्देशक तत्व, न्यायाधीशों अथवा राज्यपालों की नियुक्ति, कार्यपालिका और विधायिका के बीच उठते मतभेद, आपातकालीन प्रावधान और संसद की संविधान संशोधन की शक्ति जैसे मूलभूत मुद्दों पर न्यायपालिका ने संवैधानिक निर्णयों से विभिन्न सिद्धांत सुस्थापित किए हैं। संविधान की मूल आत्मा को संजोए रखते हुए परिस्थिति एवं आवश्यकता अनुसार वांछित परिवर्तनों को भी संविधान में समाहित किया है एवं संविधान न्याय निर्णय में अन्य कानूनों के भी स्थापित किया है। इस संबंध में हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने संसद द्वारा न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए बनाई गई विधि को असंवैधानिक घोषित कर न्यायालयों की स्वतंत्रता को संरक्षित करते हुए संवैधानिक न्याय निर्णयों में अपनी भूमिका को और भी महत्वपूर्ण बना दिया है। अतः हम कह सकते हैं कि भारतीय न्यायपालिका द्वारा संवैधानिक न्याय निर्णयों में अपनाई गई न्यायिक प्रक्रिया उचित एवं प्रशंसनीय रही है। इस संबंध में पूछे जा सकने वाले कुछ प्रश्न प्रमुख प्रश्न हो सकते हैं। भारत में न्यायिक प्रक्रिया एवं संवैधानिक न्याय निर्णय के बीच क्या संबंध है? भारतीय न्यायालय द्वारा संवैधानिक न्याय निर्णयों में कौन से सिद्धांतों का पालन किया जाता है?
अभी आप सुन रहे थे विधि विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम संवैधानिक न्याय निर्णयन। कार्यक्रम के विषय विशेषज्ञ और वार्ताकार थी Dr. Mona Purohit. उद्घोषिका थी अनुराधा। इस कार्यक्रम का ध्वनियांकन, संपादन और प्रस्तुतिकरण किया अमर बहादुर यादव ने। ये ध्वनि कार्यक्रम मध्य प्रदेश भोज मुक्त विश्वविद्यालय के इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC द्वारा निर्मित किया गया।